रड़ी स्टार्ट युद्ध सोव्यत संग के अस्तित्व के लिए कस्ट दाई और मुश्खिल हो गया इस भयावह युद्ध से सोव्यत सेनाओं की वापसी से अनेक घटनाओं ने जन्म लिया जिनकी पड़ी नती सीत युद्ध की शमापती से हुई तथा जिसमें जर्मनी का एकी करन तथा मिल है संखेप में सीत युद्ध का और इस्तनाव का एसिया की एकता पर दूरगामी प्रभाव पड़ा एसिया के सभी देश या चाते थे की छेत्र में सांती बनी रहे चीन और सोवियत शंग का सीमा विवाद चीन और वियत नाम का जगड़ा और भारत वचीन का सीमा विवाद उस समय की परिस्थित्यों को असपस्त करता है इस तरह से पाकिस्तान उरी तरह से थाईलेंड और फिलिपिन्स के साथ अमरिका के खेमे में चला गया था जापान अपने आर्थिक और व्यापारिक संबंधों के कारण पस्चिंदे के देशों में शामिप्य अस्थापित कर रहा था इससे एशिया की एक ताको एक नया धक्का लगा है क्योंकि एशिया के देश अलग-अलग खेमों में बट गए थे 1960 के दसट में एक नया मोर आया जब सीत युद्धि के समय में आशियान के नाम से एक नए गुट का प्रादुर भाव हुआ इससे दक्षिनी पुर्वी एशिया के देशों में नए आर्थिक और सुरक्षा संबंधी प्रयास किये गए इन देशों में सांस्क्रितिक एक रूपता की वजह से भी एक नए गुट ने जन्म लिया लेकिन यह कहना कठिन होगा कि इन दक्षिन पुर्वी एशियाई देशों से समूचे एशिया की पहचान या एकता बनाने में साहिता मिली है या उससे धक्का लगा है क्योंकि इन देशों ने अपनी नीती बहुत असपस्ट नहीं की और केवल अपने ही गुट के अंदर भूमी पुत्र नीती को जन्म दिया भारत भी अब आसियान का शहयोगी सदस्य बनने जा रहा है भारत की पहल से रक्षिन एसियाई शहयोग शंगठन सार्क की अस्थापना सन 1985 में की गई जिसके फलस्वरूप परोसी देशों के आपसी शहयोग के लिए नया वतावरन तयार हुआ यह प्रियास सनेह सनेह उपयोगी रूप लेता जा रहा है जो एसियाई की पहचान बनाने की ओर महतपुर्ण कदम है व्यापार निवेश तकनी की ज्यान संचार माध्यमों में बढ़ोतरी ने विश्व गाउं के विचार को भी पैदा किया बढ़ते हुए व्यापार निवेश संचार एवं विज्यान की आधूनिक तकनी कोन ने पूरी दुनिया में एक दूसरे पर निर्भर रहने के नए विचारों को जन्म दिया अंग्रेजी भाषा, हॉलिवूड, कम्प्यूटर्स और उपभोगता संस्कृती ने फूरे विश्यो को प्रभावित किया जिससे देशों में फासले कम हुए संस्कृती और शभ्यता भी प्रभावित हुई हो सकता है कि इसके अच्छे परिनाम ना हो ऐसी भी आसंका की जाती है उदाहरन तह जापान दूसरे महायुध तक अपनी संस्कृती और शभ्यता वासंजुक्त परिवार जैसी आधार भूत समाधिक मान्यताओं को किवल अपनाए हुए नहीं था बल्कि उससे चिप्टा हुआ था लेकिन जापान जैसे शभ्यता वाले देश भी यूरोप के प्रभाव से बच नहीं सके महदे दूसरे सब्दों में आर्थिक व्यापारिक निवेश और तकनीकी कारणों से दुईतिये महायुद्ध के बाध और सेतियुद्ध के दौरान एशिया के देशों में पुना धूंधलापन पैदा हुआ लेकिन यह बात सही नहीं है कि एशिया की संस्कृती और सभ्यता को पस्टिम के प्रभाव और आधुनिक तम तरीकों ने नस्ट कर दिया हाँ एक धक्का जरूर दिया पर समय समय पर एशिया का यह रूप एशिया की यह शभ्यता और संस्कृती बल्चाली तरीके से उधैमान होती दिखाई देती है पंडित जवाहरलल नहिरू ने 1945 में अपनी पुस्तक डिसकवरी ओफ इंडिया में एशिया की पहचान पर लिखा है कि हजार वर्सों से जब यूरोप अपने अंधकार के यूग में था एशिया ने अपने मनुष्यों की प्रगती शील आत्मा को प्रभावशाली धंग से दरसाया उन्होंने यह विश्वास भी जताया कि एशिया की संस्कृती और सभ्यता यूरोप की संस्कृती और सभ्यता से अधिक प्राचीन है आज के दिनों में भी चिन के नेता अपने यहां आध्यात्मिक क्राम्ती की बात करते दिखाई देते हैं और अपने आर्थिक विकास को भी प्रति बिम्बित करते हैं मलेशिया के प्रधानमंत्री भी बड़े गर्व के साथ मलेशिया के रास्ते की बात करते हैं और आधुनिक्ता और पारमपरिक संस्क्रिती के मिश्रन से मलेशिया का विकास करना चाहते हैं भारत के प्रधानमंत्री भी मद्यमार्गी की बात करते हैं जिसको वे भारत का पारमपरिक विचार कहा करते हैं वियत नाम के ये सस्वी नेता भी शामयवादी विचारधारा को पारमपरिक शहिश्नुता के अनुसार ढालना चाहते थे एसिया के इन सब नेताओं की समय समय पर की गई गोशनाओं का वर्तमान संदर्भों में पूरा अर्थ लिया जाना चाहिए जो एसिया की पहचान को नए सिरे से बनाने में शहायक सिद्ध हो रहा है यहां यह भी बताना उचित होगा कि हाल के वर्सों में एसियाई देश विशेज रूप से पूर्वी एबं दक्षनी पूर्वी एसिया के देश एसिया के सुद्रिड देशों के रूप में उभरे हैं और इन देशों के आर्थिक विकास की दर विश्व के किसी भी अन्य देश के आर्थिक विकास की दर से अधिक है तथा जिनके आने वाली शताब दिमें विश्व आर्थिक विवस्था के निर्माताओं के रूप में उभरने की आसा है आर्थिक सपलता की इन कहानियों का स्थ्रे मुख रूप से अनुसासित कार्ज किफायत एवं बचत की उची दरों जैसी एसियाई विश्थाओं को जाता है तथा इन से देशों की जनता के जीवन अस्तर में सुधार आया है और एसियाई की पुना खोज जैसा वातावरन बन रहा है एसियाई के देशों में अब आपसी भाई चारे की भावना उभर रही है और इससे ये देश परस पर निर्भर हो रहे हैं तथा सीत युद्ध के प्रभाव से मुक्त होते जा रहे हैं हमारी सरकार ने अपने एसियाई परोशियों के साथ बेतर संबंध बनाने में पहल करके इस बदलते रुख के प्रती शाकारातमक रवया अपनाया है इन सब प्रस्णों का जवाब आज उपलव्ध नहीं है लेकिन सनय इन प्रस्णों में ही इसके उत्तर मिलेंगे नहीं है